हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप SSB head constable का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, जिसमें कि आपके 181 पोस्ट हैं। 181 पोस्ट के लिए रिटन एग्जाम के लिए एसएसबी ने एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं, जिसका एग्जाम जो है जनवरी में 3 जनवरी को होने वाला है। तो आप जो है अपने एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल गए हैं तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे प्राप्त कर पाएंगे, या फिर पासवर्ड भूल गए हैं तो अपने पासवर्ड को कैसे रिकवर कर पाएंगे। उसके साथ साथ मैं इस यानी वैकेंसी के एडवर्टाइजमेंट के बारे में बताऊंगा कि इसका नोटिफिकेशन आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। इन सभी चीज़ों के बारे में स्टेप बाय स्टेप करके आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और साथ ही मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा download admit card का, आप जाइएगा वहां पे क्लिक करिएगा। उसके बाद में ये पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब यहाँ से आपको जो है अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। उससे पहले यहाँ पे नोट में बताया गया है, देख सकते हैं कि written exam for the post of head constable ministerial in SSB will be held on 3/1/2021, यानी 3 जनवरी 2021 को आपका एग्जाम होगा। Enter registration number and password to download admit card and instruction, यानी कि अपने एडमिट कार्ड को और जो भी परीक्षा के लिए निर्देश हैं उन्हें जो है डाउनलोड करने के लिए आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल के जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे download written exam admit card लिखा है, उसके नीचे आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड में आपको पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद जो एक कैप्चा दिया गया है, सेम इसी कैप्चा को आपको यहाँ पे उतारना होगा। जैसे यहाँ पे लिखा है FDHLRS, तो आपको यहाँ पे सेम इसी चीज़ को फिल करना होगा। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है लॉगिन का, तो आप लॉगिन करके ईजिली आप जो है SSB head constable का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं उन कैंडिडेट की जो कि अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर पासवर्ड कोई भी एक चीज़ भूल चुके हैं, तो अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को कैसे रिकवर कर पाएंगे, उसके बाद में वो अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो उन्हें क्या करना है, इसी लिंक पे आना होगा। आने के बाद में जब वो नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉरगेट पासवर्ड का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी का इस यहाँ पे बगल में ऑप्शन दिया गया है। तो अगर आप अपना यानी कि पासवर्ड भूल चुके हैं तो आपको जो है यहाँ पे क्लिक करना होगा, जहाँ पे लिखा है फॉरगेट पासवर्ड। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपसे यहाँ पे कुछ डिटेल मांगी जाएगी, आप अपनी डिटेल डाल के अपना पासवर्ड जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मांगा क्या गया है, रजिस्ट्रेशन आईडी। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ कैलेंडर ये दिया गया है, इस कैलेंडर पे आप क्लिक करिएगा। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में नीचे जो कैप्चा दिया गया है, सेम इसी कैप्चा को यहाँ पे फिल करके आप सबमिट करके अपना पासवर्ड प्राप्त कर पाएंगे। और जो कैंडिडेट अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी ही भूल गए हैं उन कैंडिडेट को यहाँ पे क्लिक करना होगा फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी के ऊपर। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपसे कुछ डिटेल मांगेगा, उसके बाद में आप अपना यानी कि रजिस्ट्रेशन आईडी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं forget registration ID and password. यहाँ पे आपको यानी कि सेलेक्ट करना होगा, आप अपने पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे जिस पोस्ट के लिए आपने फॉर्म फिल किया है, जैसे HC, ministerial, ASI, stenographer, यानी जो भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है आप उस पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना एक Mobile नंबर देना हो। Mobile नंबर आपको वही यहाँ पे देना है जो आपने फॉर्म फिल करते समय दिया था, यानी कि जो आपने ऑनलाइन फॉर्म जब फिल करवाया था एसएसबी के लिए, जो Mobile नंबर आपने उस टाइम दिया था आप उसी नंबर को यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ में यहाँ पे जो है जन्म तिथि आपको जो है डालनी होगी। आप इस कैलेंडर पे क्लिक करिएगा। जैसे आप कैलेंडर पे क्लिक करेंगे आपके सामने कैलेंडर आ जाएगा, तो आपको अपनी जन्म तिथि यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे जो है ये जो कैप्चा दिया गया है सेम इसी कैप्चा को आपको यहाँ पे दोबारा से उतार देना है। उसके बाद में नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन है, तो आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन आईडी दोबारा से रिकवर कर पाएंगे। तो इस प्रकार से आप अपना यानी कि SSB head constable का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं एडवर्टाइजमेंट के बारे में कि आप इसका एडवर्टाइजमेंट यानी कि जो नोटिस है कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, जिससे कि आपको जानकारी हो जाए कि कौन सी वैकेंसी है, इसमें कितनी पोस्टें थी, यानी कि सारी चीज़ों के बारे में आपको उसमें सारी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। तो उसके लिए आपको यहाँ पे इसी लिंक पे जब आएंगे नीचे वापस दोबारा से, तो एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन दिया गया है। सिंपली आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। एडवर्टाइजमेंट आपके सामने नोटिस जो है डाउनलोड होने के लिए आ जाएगी एसएसबी की। आप इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद में आपको इस नोटिस को जो है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में नोटिस आपके सामने खुल के कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। तो आप यहां से इस वैकेंसी की पूरी डिटेल देख सकते हैं कि किस जो है कैटेगरी में कितनी पोस्टें हैं, साथ ही जो है कौन कौन सी पोस्टें हैं, पूरी डिटेल के साथ में इसमें हाइट, चेस्ट वगैरह जो भी आप देखना चाहते हैं 16 पेज का PDF है, आप पूरी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। Thank you.